नमस्कार मैं हूँ यश्खुराना वक्त हो गया दिन की 25 बड़ी खबरे बताने का यूपी में आस्मानी आफ़त से 17 लोगों की दर्दनात मौत सीम योगी ने व्यक्त किया शो जारखन लिंचिंग चोरी के मामले में पुलिस ने तबरेज का बयान किया था दर्ज मारपिट का कहीं जिकर तक नहीं जारखन मौब लिंचिंग जांच के लिए S.I.T. का गठन 11 आरोपी गिरफतार सलाखों के पीछे रहेगा गुर्मीत राम रहीम खारिज हो सकती है पैरूल की अरजी कुलकाता पुलिस ने चार संदिक्दों को किया गिरफतार I.S. सदस्य होने का दावा विज्यानिक का दावा लीची से नहीं होता इनसा फ्लाइटेस रिपोर्ट्स को किया खारीच अमेरिकी विदेश मंतरी पॉम्पियो आज भारत में पी-म और जैशंकर के साथ वारता में आतंगवाद वेपार का होगा एहम एजंडा दो कानुनों में संशोधन को कैबिनेट निदी मन्जूरी विदेश जाकर भी जांच कर सकेगी या नई पियम मोदी की लोग सभमें स्पीच आज सदन में रख सकते हैं अपनी सरकार का एजंडा अपात काल की बरसी के बहाने ममता का मोदी पर वार बोली पिछले 5 साल से देश में सूपर एमर्जंसी एमर्जंसी के बहाने मोदी शाह का वार राजनितिक हित के लिए की गई थी लुक्तनतर की हत्या ग्रिहम अंत्री अमिशा 26 जुन को करेंगे कश्मीर का दवरा अमरनाथ यात्रा की तैयारी का लेंगे जायजा जम्मू कश्मीर में धारा 370 में बदलाव की तैयारी बीजेपी सांसर निश्रीकांत दूबे ने पेश किया प्राइवेट मेंबर बिल दिली के साथ सेटों पर कॉंग्रेस की कैसे हुई हार राहुल गांधी खुद करेंगे समिक्षा नीमच जेल ब्रेक अफ्तक अधिक्षक्त सहीत आठ जेल प्राहरी निलंबित हाथ नहीं लगे कैदी हुआ खुलासा 2002 में भी हुई थी सर्जिकल स्ट्राइक जिसकी नहीं थी किसी को खबर मांसून सत्र बड़े संकट में घिरी आरजेडी महिने भर से अग्यातवास पर तेजस्वी आदव दिल्ली के वसंत विहार ट्रिपल मडर केस में बड़ा खुलासा सिसी टीवी में दिखे दो संदिक खालिस्तानी लहर को लगतार समर्थन देने के मामले में मुख्यमंतरी कैप्टन अमरिंदर करनाड़ा सरकार परवर से कैप्टन के कड़े तेवर सिध्धू एक हफ़ते में संभाले विभाग वरना छिंज आएगा मंतरी पत जारखन के गड़वा में खाई में गिरी बस साथ की मौद 40 स्यात्री घायल प्रात्मिक जांच के बाद मुलायम को अस्पिताल से मिली छुटी आज फिर क्या जा सकता है भरती लखनों में 17 दिनों तक रद रहेंगी 33 ट्रेने 12 डाइवर्ट कई के फ्लैट्फों बदले गए केलाश मांसरोवर यातरा नेपाल के हिलसा में 40 भारती यातरी फसें सरकार से लगाई गुहार अमेरिका इरान टेंशन खतरनाक मोड पर अमेरिका इरान का टकराव भारत के लिए भी बड़े की मुसीबते तो यह थी अब तक इस सबसे बड़ी खबरे मुझे दीजे इजादत और देखते रहे हैं पंजाब के सरी